Welcome back दोस्तों। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं class twelfth physics chapter two का थ्योरी क्लास। चैप्टर का नाम है स्थिर विद्युत विभव तथा धारिता। आप लोग का काम है बढ़िया तरीका से इसका स्क्रीनशॉट लेना है, जो नोट्स है इसका स्क्रीनशॉट लेकर के अपने कॉपी में नोट डाउन करना है। तो चलिए डिस्कस कर लेते हैं। पहला टॉपिक इसका है विद्युत विभव क्या है, विद्युत विभवांतर। ठीक है, चलिए विद्युत विभवांतर का ये आपका आंसर रहा। इसका स्क्रीनशॉट आप लोग लेते चलिए, ठीक है, इसका स्क्रीनशॉट लेते चलिए। उसके बाद आता है नेक्स्ट टॉपिक आपका कि विद्युत विभव किसे कहते हैं। ठीक है, विद्युत विभव क्या है, तो ये इसका कुछ पॉइंट्स है, पॉइंट के अनुसार नीचे दिया हुआ इसका सॉल्यूशन। ठीक है, अनंत एकांत, अनंत से एकांक धनावेश को विद्युत क्षेत्र का विद्युत क्षेत्र में स्थित किसी बिंदु तक लाने में किया गया जो कार्य होता है उस बिंदु पर आ, उस बिंदु पर विद्युत विभव कहलाता है। तो ये अच्छा खासा नोट्स है। चलिए नेक्स्ट है, इसका महत्वपूर्ण बिंदु यहाँ पे दिया गया है। ठीक है, इंपॉर्टेंट नोट्स विद्युत विभव और विभवांतर के बारे में। चलिए फटाफट इसका स्क्रीनशॉट लीजिए। अगला क्वेश्चन जैसे क्या है कि विद्युत विभव का भौतिक अर्थ लिखिए। तो ये रहा इसका आंसर कि विद्युत विभव वह विद्युतीय अवस्था है जिस पर आवेश का चलना, ठीक है, निर्भर करता है तथा आवेश का स्वतः प्रवाह उच्च विभव से निम्न विभव की ओर होता है। तो ये हो गया आपका विद्युत विभव का भौतिक। अगला क्वेश्चन अगर देखा जाए तो ये आपका क्वेश्चन है कि एक वोल्ट को परिभाषित कीजिए, मस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है ना। चलिए जैसे कि यहाँ पे जो क्वेश्चन बताया गया है कि अनंत से एकांक धनावेश की विद्युत क्षेत्र में स्थित किसी बिंदु तक लाने में किया गया जो कार्य होता है एक जूल हो तो उस बिंदु पर विभव एक वोल्ट होता है। तो ये हो गया एक वोल्ट। अगला क्वेश्चन जैसे कि है कि विद्युत विभव की गणना, ठीक है, तो विद्युत नेक्स्ट क्वेश्चन है विद्युत विभव की तीव्रता में संबंध, तो इसको इक्वेशन के अनुसार बताया गया है। फटाफट इसका स्क्रीनशॉट लीजिए आप लोग। चलिए ये नोट से है, नोट इसका नोट डाउन करना है। नेक्स्ट है कि बिंदु आवेश के कारण विद्युत विभव की गणना करना है आप लोग को फिगर के साथ। फिगर बढ़िया तरीके से आप लोग उतारिएगा। विभव की परिभाषा नीचे दिया गया है। चलिए अगला यहाँ पे नोट है कि यदि आवेश धनात्मक धनात् धनावेशित हो तो विभव भी धनात्मक होता है और आवेश अगर ऋणात्मक हो या फिर ऋण आवेश हो तो विभव भी ऋणात्मक होता है। अगला क्वेश्चन जैसे कि है कि यहाँ पर आपका कि विद्युत विभव तथा विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का दूरी के साथ परिवर्तन संयुक्त है ना रूप से दर्शाइए। तो ये इसका आंसर रहा।
ये यहाँ पर इसको नहीं बनाना आप लोग को, ये ये जैसे कि फिगर है। चलिए फटाफट इसका स्क्रीनशॉट लेते चलिए आप लोग।
अगला क्वेश्चन जैसे कि यहाँ पर ये मोस्ट इंपॉर्टेंट के विद्युत विभव के कारण बिंदु पी, आर और जीरो, ठीक है, पर विद्युत का नियम या सॉरी विद्युत विभव आप लोग को बताना है। ये स्ट्रक्चर है, चित्र के अनुसार नीचे जो है व्याख्या किया हुआ है, ये पूरा का पूरा आप लोग को बताना है, लिखना भी है। फटाफट इसका स्क्रीनशॉट लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन जैसे कि है आप लोग का, ये पूरा इतना दूर तक इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट, आवेश के निकाय की स्थित स्थितिज ऊर्जा, ये नीचे दिया हुआ इसका आंसर। चलिए नेक्स्ट है, यदि निकाय के तीन आवेश उपस्थित हो तो स्थितिज ऊर्जा का है ना परिकलन निम्न प्रकार से किया जाता है। इसका फटाफट आप लोग अपनी नोटबुक में नोट डाउन करना है। नेक्स्ट है बाह्य क्षेत्र में स्थितिज ऊर्जा, पॉइंट बाईस है इसका आंसर। अगला क्वेश्चन जैसे कि देखा जाए तो दो आवेशों के निकाय की स्थितिज ऊर्जा क्या होती है, तो इसका आंसर नीचे दिया है किसी बाह्य क्षेत्र में क्रमशः करके लिखा हुआ नीचे।
यहाँ जैसे कि क्वेश्चन नंबर वन है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यदि पृथ्वी को गोलाकार चालक माना जाए तो पृथ्वी की धारिता म्यू एफ में ज्ञात करना आप लोगों को। ये नीचे आपका आंसर रहा।
नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, यदि ए बराबर वन मीटर स्क्वायर और डी बराबर वन मिलीमीटर है, आ, मिलीमीटर का मत को अगर हम मीटर में चेंज करेंगे तो ten to the power minus three लिखेंगे, तो धारिता का मान आप लोगों को ज्ञात करना है। अगला क्वेश्चन जैसे कि है कि यदि धारिता जो सी दिया हुआ है वन एफ और डी का वैल्यू यहाँ दिया हुआ है, तो बताना है कि आ, प्लेटों की लंबाई व चौड़ाई ज्ञात करना है, इनके क्षेत्रफल। नीचे इसका आंसर है। फिगर का साथ आप लोग फिगर जो है बढ़िया तरीके से बनाइएगा। जैसे एग्जाम्पल भी बताया गया था 2.8 का एग्जाम्पल ये है कि स्थिति जब संधारित्र की प्लेटों के मध्य आंतरिक रूप में प्रावैद्युतिक माध्यम ये है, तो बोल रहा है कि पट्टिका रखी जाए, ठीक है। तो एग्जाम्पल के साथ आंसर जैसे कि नीचे दिया होता है, एग्जाम्पल बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, एग्जाम्पल आप लोग रट लीजिएगा। ये नोट डाउन है, नोट में है। चलो ये क्वेश्चन है आपका कि संधारित्रों की संयोजकता, नीचे एग्जाम्पल के साथ और फिगर के साथ बताया गया है। महत्वपूर्ण तथ्य यहाँ पर है, कुछ नियम। ये हो गया आपका संधारित्रों का समांतर क्रम संयोजन, समांतर क्रम में इस तरह से संयोजित किया जाता है और पार्श्व क्रम भी होता है। ये आपका यहाँ पर दिया हुआ है कि संधारित्रों का ये जो ये ये जो क्वेश्चन है और ये फॉर्मूला ये मस्ट इंपॉर्टेंट है। इसका महत्वपूर्ण तथ्य यहाँ पे लिखा हुआ कुछ नियम। चलिए यहाँ पे हो गया आपका सं संरचनाओं का पहचानना। तो संरचनाओं का पहचानना यहाँ पर है कि कौन किसका पहचान क्या होता है। अब है आपका संधारित्रों का अनंत श्रेणी के आधार प्रश्न यहाँ पे दिखा हुआ है, प्रश्न एक टू, ठीक है, दिया हुआ, इसका आंसर भी नीचे है। ये इंपॉर्टेंट है कि आवेश संधारित्र की स्थितिज ऊर्जा क्या होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत क्षेत्र के लिए ऊर्जा घनत्व को परिभाषित कीजिए और इसका मात्रक लिखें तथा इसके सूत्र की व्युत्पत्ति कीजिए, ठीक है। तो ऊर्जा घनत्व के रूप में यहाँ पे लिखा गया है, यहाँ पे नोट डाउन ये नोट्स है, तो नोट को बढ़िया तरीके से लिखिएगा। स्थिति वन यहाँ पर दिया हुआ, स्थिति टू यहाँ पर है। चलिए वांडेग्राफ जनित्र के बारे में यहाँ पे दिया गया है, ये मस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट अगर देखा जाए, ये इसका फिगर जो है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। फिगर को आप लोग ठीक से नोट डाउन कीजिएगा, ये कम से कम आठ या दस मार्क्स का आता है, तो इसीलिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन गया ये। अगला क्वेश्चन अगर देखा जाए, चलिए तो ये हो गया आप लोग का ख़त्म, इतना ही नोट्स था। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास, आज के लिए इतना ही, thank you.